तूर भी खतम करके मैं अपने रूम में आ गया था फिर थोड़ा रेस्ट करके फ्रेश होके अभी निकला हूँ फिर से अब मैं जा रहा हूँ कोरॉंग कोरॉंग एरिया वहाँ पे एक फैमस बीच है जो अलनेडो का most famous and one of the main beach भी है जो अलनेडो में दूसरा famous बीच है वो है नाकपटान बीच बटो बहुत दूर है और जो बीच में जा रहा हूँ ये बीच मेरे होटल से 15-20 मिनिट दूर ही है यहाँ बहुत सारे shops, restaurants, bars, extra हैं अभी मैं यहाँ से ट्राइसिकल लेके जाऊँगा बीच जो मुझसे एप्रोक्स 50-200 पैसो लेगी पहुचके मैं आपको आगे का अपडेट करता हूँ क्या है कैसा है जर्नी का तब तक आप इंजोई कीजिये मेरा ब्लॉग पंदरा मिनिट की ट्राइक की राइट करके हंड्रेट पैसो में मैं आ गया हूँ को रॉंग को रॉंग बीच और यह बस मैं एंटर कर रहा हूँ बीच में इसके गेट से लेट सी आपको दिखाते हैं कैसा है बीच यह यहाँ का वन ऑग दे मोस्स फेमस बीच है बहुत से लोग हैं हापे अल्रेडी चलिए देखते हैं गाइस बीच के लिए यह रास्ता बना है बहुत ही खुबसूरत तरीके से बना हुआ है मैंटीन किया है और कुछ शॉप्स भी बने हुए हैं बीच बीच में बीच का नाम है वैनिला बीच अरिया नेम इस कोरॉंग कोरॉंग आफिस विच है बीच का नाम है वैनिला बीच अब हम आ चुके हैं वैनिला बीच चलिए आपको ऑप को दिखाता हूं वैज स्थ सील उड उस डिस एव संसेट व्यू उफ और ठेमीज इस जा एवनिला बीच Momo आलनेडोट तर्मिनल का मार्केट आप देख सकते हैं आपे बहुत सारी दुकाने हैं और यह जो आ भीड देख रहे हैं यह है बहुत सारी दुकाने हैं यह जो आप देख रहे हैं यह जो आप देख रहे हैं यह जो हम यह आप यूज कर रहे हैं और यह ओनली पबलिक ट्रांस्पोर्टेशन एवलेबल इन अलनेडो है यह है वेजी टेबल एंड फ्रूट मार्केट लगा हुआ है गाइस आप देख सकते हैं तो अवी शाम के बच्छे बच रहे हैं अपने होटल में टूर के बाद मैंने रेस्ट किया थोड़ा फ्रेश अप उप वगा शौवर लिया उसके बाद अभी मैं निकला हूँ होटल से और होटल से करीब सेवन फिफ्टी एफंड़ेट मीटर वाक करने के बाद मैं अभी आया हूं जो यहां का नाइट एरिया है बीच साइट पे जो मार्केट है पार्टी स्ट्रीट है सो मैंने का चली आपको थोड़ा सा अलनेडो का नाइट सीन दिखाएगी कैसा है अब अलनेडो एक छोटा आइलेंड है तो यहां पे नाइट सीन उतना है नहीं है जितना मनीला एंजलिस में है बट फिर भी इस गुड़ वाइट यू चिल आउट यू और रिंक यू और यू तर दो में है जितना है आइट सीन झालोघ है जितना है वाइट यू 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 सो अभी मैं एंटर कर रहा हूं एलनेडो की फैमस वाकिंग स्ट्रीट में एंट्री पर ही ट्रैसेकल स्टेन बना हुआ है ये वाकिंग स्ट्रीट एलनेडो मेंन मार्केट में ही है और बीच के बहुत नजदीख है ये एरिया फुली डेडिकेट है टूरिस्टों के लिए सो यहाँ पर शॉपिंग एन ओल एक्स्पेंसिव है बाहर के मार्केट स्ट्रीट के कमपेर में यहाँ आपको मेजरली फॉरेनर्स मिलेंगे एलनेडो के best clubs, discos and party destinations आपको यहीं मिलेंगे वीकेंड पर ये एरिया बहुत crowded रहता है यहाँ पर कुछ अच्छे beach side restaurants, beach views, clubs and rooftop bars भी है सो आप आके आराम से time spend कर सकते हैं और डेली 8 p.m. तक यहाँ happy hours रहते हैं मैं डेली after hour tour and all यहाँ पर आता हूँ चिल आउट और डिनर के लिए यहाँ पर आपको सारे cuisine's के restaurants मिल जाएंगे अच्छे shops मिल जाएंगे एलनेडो में रात को यही एक area है जो happening रहता है bike rent and all भी shops हैं यहाँ पर बहुत सारी दिन में यह street normal market जैसी होती है वीकल्स allowed होते हैं शाम को यहाँ पर कोई वीकल्स allowed नहीं होता सो चलिए guys enjoy कीजिए एलनेडो walking street यह guys जो आप देख रहे हैं street यह kind of एक walking street है अलनेडो की means यहाँ पर गाडियां वीकल्स allowed नहीं हैं शाम को 6 pm के बाद और यह street पर आपको सिफ restaurants, bars, clubs, decent वाले और अपने general stores, tourist office, travel desk, tourist informations and souvenir vendors extra के shops और counters दिखेंगे और majorly tourist आपको शाम को यही पर इसी street पर दिखेंगे so it's a happening street of El Nido अगर आपको मेरा यह वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज इसको लाइक करना ना भूलें और आगे ऐसे ही exciting videos देखने के लिए और मेरे videos के updates लेने के लिए please subscribe to my channel thank you guys